सभी को नमस्कार। एक बार अपने ग्रुप में वीडियो को शेयर जरूर करना। प्राचीन नाम टॉपिक का नाम है प्राचीन नाम, और इसके ऊपर हम कुछ डिस्कस करेंगे। जितना करेंगे मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा। एग्जाम में क्वेश्चन उठेगा यहाँ से, एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन जरूर मिलेगा। तो साथ साथ में बस दोहराते चलना। तीन नाम होते हैं, एक होता है सूर्य नगरी, एक होता है सुवर्ण नगरी और एक होता है स्वर्ण नगरी। फर्क है क्या इनमें? हाँ जी, फर्क तो है, है तभी लिखा है। सूर्य नगरी किसको बोलते हैं? सूर्य नगरी बोलते हैं जोधपुर को। सुवर्णगिरी दुर्ग बोलते हैं ना जालोर। स्वर्ण नगरी जैसलमेर। लेकिन देखें तो एक जैसे सी नाम है, जल्दबाजी करे तो सौ परसेंट ही गलत हो जाए। सूर्य नगरी, सुवर्ण, स्वर्ण नगरी, है ना। अच्छे क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक आपने कभी नाम सुना होगा कांठल। फर्क क्या है बिंदी का? एक होता है काठल, एक होता है कांठल। कांठल से पहले एक और बताता हूं, एक होता है बागड़। क्या होता है? बागड़ या वागड़ भी बोलते हैं। एक होता है बांगड़। कुछ तो फर्क है ना। बागड़ की गंगा माही, बागड़ क्षेत्र है आदिवासी क्षेत्र, डूंगरपुर और बांसवाड़ा का जो क्षेत्र है वो बागड़ है। शेखावाटी और नागौर का जो क्षेत्र है ना वो बांगड़ है। फर्क देखो बिंदी का ही है, एक है बागड़, एक है बांगड़। सूर्य, स्वर्ण, सुवर्ण। अच्छे पर्सन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रामू जाट की ढाणी के तो आप सब जानते ही होंगे। रामू जाट की ढाणी रामनगर, श्री गंगानगर, श्री गंगानगर, श्री गंगानगर। रामू जाट की ढाणी रामनगर है, श्री गंगानगर। फिर अगर अपने से कोई पूछे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैसे शिवपुरी सिरोही, शिवपुरी सिरोही, शिवपुरी सिरोही को बोलते हैं, सिरोही शिवपुरी है। गिरवा तो उदयपुर है, गिरवा तो उदयपुर है। उदयपुर बोलते हैं ना कि उदयपुर गिरवा पहाड़ी पर बसा हुआ है, गिरवा तस्त्री नुमा पहाड़ी उदयपुर है, गिरवा उदयपुर है, याद रखिएगा। एक आता है सीबी, जो पिछले दिनों में सबसे ज्यादा बार क्वेश्चन आया है, चित्तौड़ व उदयपुर का कुछ क्षेत्र सीवी में आता है, लेकिन पेपर में आजकल ये ज्यादा आ रहा है, सीवी चित्तौड़, सीवी चित्तौड़। सीवी की राजधानी माध्यमिका थी, माध्यमिका या माध्यमिका, ये क्या था? ये सीवी की राजधानी थी। सीवी की राजधानी पूछे तो माध्यमिका है, माध्यमिका सीवी की राजधानी, ऐसे याद रख लो। मेवाड़ उदयपुर है, मेवाड़ किसको बोलते हैं? उदयपुर को। उदयपुर, आसमंद, चित्तौड़, भीलवाड़ा, इन सबको मिला दो तो मेवाड़ है। पर्सन तो इंपॉर्टेंट है ये। मेवाड़, मेवाड़ उदयपुर भी है, राजसमंद, भीलवाड़ा, है ना, ये क्षेत्र आ जाएगा। अब पूछे कि भाई मेवाड़ की राजधानी चित्तौड़, चित्तौड़ क्या थी? मेवाड़ की राजधानी थी। चित्तौड़ क्या थी? मेवाड़ की राजधानी। चित्तौड़ थी मेवाड़ की राजधानी। एक था बागड़, डूंगरपुर और बांसवाड़ा, और बागड़ की राजधानी थी डूंगरपुर। कल को पूछे बागड़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, और इसकी राजधानी अगर आपसे पूछे बागड़ की राजधानी बताओ, तो आप ये कह देना कि बागड़ की राजधानी डूंगरपुर थी। बागड़ की राजधानी डूंगरपुर थी। बागड़ की राजधानी पूछे तो डूंगरपुर थी। ढेबर किसको बोलते थे? अपने याद करते हैं ना, जयसमंद झील को प्राचीन काल में ढेबर झील के नाम से जाना जाता था। जोड़ दिया, याद हो गया। सूर्य नगरी जोधपुर, सुवर्ण जालोर, स्वर्ण नगरी जैसलमेर, बागड़ डूंगरपुर बांसवाड़ा। बांगड़ पूछे शेखावाटी नागौर, बागड़ की राजधानी पूछे तो डूंगरपुर। मेवाड़ उदयपुर आसमंद चित्तौड़ भीलवाड़ा, मेवाड़ की राजधानी चित्तौड़ थी। और जयसमंद को ढेबर बोलते थे, जयसमंद को ढेबर बोलते थे। गिरवा तो उदयपुर था, गिरवा तो उदयपुर था। आर बुद्ध तो सिरोही है, आर बुद्ध तो सिरोही को कहते हैं। आर बुद्ध चंद्रावती किसको बोलते हैं? सिरोही को बोलते हैं। आर बुद्ध तो सिरोही को बोलते हैं। जांगल तो बीकानेर है, जांगल तो बीकानेर है। जांगल की राजधानी अहिछत्रपुर है। अहिछत्रपुर जांगल की राजधानी, अहिछत्रपुर जांगल की राजधानी। अहिछत्रपुर का नया नाम, अहिछत्रपुर का नया नाम नागौर है। अहिछत्रपुर जांगल की राजधानी, अहिछत्रपुर का नया नाम बताओ तो नागौर है। सिहाड़ नाथ द्वारा है, सिहाड़ नाथ द्वारा, और नाथ द्वारा कहाँ है? राजसमंद में है। सिहाड़ पूछे तो नाथ द्वारा है, सिहाड़ नाथ द्वारा है। गोपाल पाल कल्याणपुरी करौली को बोलते थे। गोपाल पाल कल्याणपुरी के नाम से किसे जाना जाता है? करौली को। करौली को गोपाल पाल और कल्याणपुरी के नाम से जाना जाता था। करौली को गोपाल पाल। विराट प्रदेश, देखो विराट प्रदेश का नया नाम विराट, और विराट प्रदेश मत्स्य प्रदेश की राजधानी थी। देखो विराट का नया नाम विराट। विराट प्रदेश किसकी राजधानी थी? मत्स्य प्रदेश की राजधानी। किसकी राजधानी थी? मत्स्य प्रदेश की राजधानी थी। अब आपको आंसर देना है लाइव चैट में नहीं, मेन कमेंट बॉक्स में। कोठी किसका प्राचीन नाम था और इसका उपनाम भी है, वो भी आप बताओगे कि कोठी किसका प्राचीन नाम है। इसका आंसर आप लाइव चैट में नहीं, मेन कमेंट बॉक्स में दोगे। ग्रुप में वीडियो को शेयर जरूर करोगे। पहले तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। तो सूर्य नगरी जोधपुर, सुवर्ण जालोर, स्वर्ण नगरी जैसलमेर, बागड़ डूंगरपुर, बांसवाड़ा, बांगड़ तो शेखावाटी नागौर। आपको पता है गिरवा पहाड़ी पर उदयपुर बसा हुआ है। शिवपुरी तो सिरोही है, चंद्रावती तो क्या है? सिरोही है। आर्बुद सिरोही है। जंगल तो बीकानेर था, जंगल की राजधानी अहिछत्रपुर है। अहिछत्रपुर का नया नाम नागौर है। अहिछत्रपुर का नया नाम नागौर है। गोपाल पाल कल्याणपुरी तो करौली है। विराट प्रदेश तो विराट है, विराट की राजधानी मत्स्य प्रदेश।
तो जितने भाई बंधु देख रहे हैं ग्रुप में वीडियो को शेयर जरूर करना। 3 दिसंबर को जीडी की पुस्तक आ रही है, राजस्थान के बाद ऑल ओवर इंडिया में परचम फैलाने जा रहा है संकल्प। बस आपकी दुआएं साथ रहे और आपका साथ रहे, विश्वास रहे। और ये विकास सर की जिला दर्शन बहुत जल्दी आने वाली है, ऑनलाइन कोर्स भी इसका आने वाला है। तो जितने भाई बंधु देख रहे हैं अपने ग्रुप में वीडियो को शेयर जरूर करना, अच्छा लगे तो भाई लाइक भी करना। जय हिंद, जय भारत।